कोविड महामारी से निपटने के लिए खरीदे गए सेनेटाइजर पर तीन गुना दाम की फर्जी मोहरें छुट्टी के दिन लगाई गई थीं। इस घोटाले में संलिप्त एक भाजपा नेता ने अपने प्रभाव से छुट्टी का दिन होने के बावजूद संबंधित ब्रांच के सुपरिटेंडेंट को सचिवालय बुला लिया था। सुपरिटेंडेंट को साथ लेकर सप्लायर ने सचिवालय में पहुंचकर पचास रुपए के सेनेटाइजर पर एक सौ पचास रुपए के फर्जी ठप्पे लगाए थे। कोरोना वायरस महामारी के दौर में मानवता को शर्मसार करने वाले इन दोनों की करतूत सचिवालय की वीडियो फुटेज में कैद हो गई थी। विजिलेंस के हाथ लगी इस फुटेज के बाद अब सप्लायर के साथ सुपरिटेंडेंट व ब्रांच के दूसरे कर्मचारियों पर भी जांच का फंदा चढ़ गया है। सेनेटाइजर घोटाले में सचिवालय प्रशासन ने अधीक्षक को सस्पेंड कर दिया है। अभी इस मामले में विजिलेंस की जांच चल रही है, जिसने पूरा रिकॉर्ड खंगाल लिया है और जल्द ही विजिलेंस इस मामले में भी एफआईआर करेगी। कयास लगाए जा रहे हैं कि इसमें अपरोक्ष रूप से भाजपा के एक नेता का भी हाथ है, जो कि सप्लायर का रिश्तेदार है। इतना ही नहीं, ये सैनिटाइजर किसी कंपनी ने दान किया था, जिसको सचिवालय में लाकर बेच दिया गया। पीएलटीवी के लिए शिमला से ब्यूरो रिपोर्ट।